स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। समर्पण की मूरत Kishor Gohil. दुनिया में हर कोई व्यक्ति अपना भला करने के लिए दिन रात मेहनत कर अपना भला करने के लिए जी जान से कोशिश करते रहते हैं। सब लोग सोचते रहते हैं कि किस तरह से मैं अपना करियर प्रस्थापित करूंगा, किस तरीके से मैं अधिक से अधिक कमाई कर सकूंगा, किस तरीके से मैं ज्यादा से ज्यादा मालमत्ता अपना लूंगा और कैसे मैं मेरा स्थान समाज में सिद्ध कर पाऊंगा। सब लोग स्वयं केंद्रित होते हैं। ज्यादातर लोग सोचते हैं कि मैं अपना अच्छा करियर करके स्थापित हो जाऊंगा, फिर मैं अन्य जरूरतमंदों को मदद कर उन्हें भी जीवन में आगे बढ़ने का मौका दूंगा। पहले मेरा भला फिर दूसरों का। लाखों में एक ही ऐसा मिलता है जो अपना करियर तथा जीवन पूर्णतः दूसरों के लिए समर्पित कर दे। इसी समर्पण भाव से वह व्यक्ति अपने आप को ऊंचाई के स्तर पर स्थापित कर देता है। अगर किसी व्यक्ति को जन्म से दृष्टिहीनता का अभिशाप मिला हो तो वह व्यक्ति अपने स्वयं को पुनर्वासित करना चाहेगा, फिर दुनियादारी के बारे में सोचना चाहेगा। मुंबई के कांदिवली विभाग में सिलाई काम द्वारा जीवनयापन करने वाले एक गरीब परिवार में Kishor Gohil का जन्म हुआ। किशोर जन्म से ही दृष्टिबाधित था। उनके माता-पिता हमेशा उसके पढ़ाई के बारे में क्या किया जा सकता है इस संबंध में सोचते रहते थे और अपने रिश्तेदारों से भी यह जानकारी हासिल करने के लिए निवेदन करते थे। किशोर के एक रिश्तेदार कांदिवली स्टेशन के स्टेशन मास्टर थे। उन्हें एक दिन National Association for the Blind द्वारा सायन मुंबई अंध बच्चों के लिए विशेष माता लक्ष्मी नर्सरी चलाई जाने के बारे में जानकारी प्राप्त हुई। उन्होंने स्वयं वहां जाकर बच्चे को दाखिल करने के बारे में तथा वहां की व्यवस्था के बारे में जरूरी जानकारी हासिल की। उन्होंने तुरंत किशोर के माता-पिता को उससे अवगत करा दिया और किशोर का दाखिला वहां पर लेने की सलाह ली। नैब माता लक्ष्मी नर्सरी से पूर्वस्कूली शिक्षा लेकर किशोर का दाखिला आगे के पढ़ाई के लिए Happy Home School for the Blind, Worli, Mumbai में किया गया। वह अंध बच्चों के लिए विशेष स्कूल था। किशोर ने वहां से सातवीं कक्षा तक पढ़ाई पूरी कर छबीलदास विद्यालय में उच्च माध्यमिक शिक्षा पूरी कर ली। स्कूली शिक्षा के दौरान अंध विद्यार्थियों के लिए संगीत यह एक विषय होता है।
उसके पढ़ाई के दौरान किशोर की जान पहचान सुर, संगीत तथा संगीत वाद्यों से हुई, लेकिन कार्यक्रमों की निवेदक के रूप में किशोर को ज्यादा रुचि थी। निवेदन कला में वह निपुण माना जाने लगा। हास्य कलाकार के रूप में भी किशोर अच्छे अच्छे कार्यक्रम पेश करता था। किशोर का मिलनसार स्वभाव उसे अपने गुरुजन तथा सहपाठियों से खास रिश्ते विकसित करने में मददगार होता था। किशोर ने महाविद्यालयीन पढ़ाई के लिए एल्फिस्टन महाविद्यालयीन पढ़ाई में दाखिला लिया। वहां से उसने कला शाखा में बीए और एमए की उपाधि हासिल की। संगीत वाद्यवृंदों के साथ निवेदक के रूप में किशोर का जुड़ाव तो था ही, लेकिन कुछ अंध कल्याण में लिप्त संस्थाओं ने उसे रोजगार अधिकारों के रूप में नियुक्त करने के कोशिश की, पर वह अलग रुचि रखने के कारण वहां प्रस्थापित नहीं हो पाया। उसका जुड़ाव तो म्यूजिक क्षेत्र में मिले सहपाठी और कलाकारों के साथ ही था। उनके जीवन का गहराई से अभ्यास वह कर रहा था। तब उसे समझ आया कि दृष्टिहीन गायक, वादक और कलाकारों को मान्यता प्राप्त नहीं होती है, इसीलिए उनकी आर्थिक आमदनी भी बहुत हद तक सीमित होती है। वे बड़ी कठिनाइयों से अपना जीवन यापन कर पाते हैं। उन्हें इस अवस्था से ऊपर उठाना जरूरी है। इसीलिए किशोर ने प्रण किया कि अब मैं कोई भी रोजगार का जरिया प्राप्त कर अपने आप को स्थापित नहीं करूंगा और मैं इन सभी दृष्टिहीन कलाकारों को प्रस्थापित करने के लिए जीवन भर कार्य करता रहूंगा। सन 2000 में National Organisation for the Disabled Artists NODA नामक संस्था का पंजीकरण किया। उसका कार्यालय बोरीवली, मुंबई में स्थित है। इस संस्था द्वारा अच्छे अच्छे कलाकारों को चुनकर उन्हें अपनी कला का रियाज करने के लिए जगह उपलब्ध करवा दी। आगे चलकर किशोर ने इन कुशल कलाकारों को साथ लेकर मेरा नाम ही मेरी पहचान है नामक वाद्यवृंद स्थापित किया। इस वाद्यारुण में सम्मिलित कलाकारों की कला की मुंबई तथा महाराष्ट्र में अच्छी ख्याति प्राप्त हुई। किशोर ने बहुत मेहनत कर और एक अच्छे स्तर का वाद्यवृंद विकसित किया जिसका नाम है जीना इसी का नाम है। जब राष्ट्रीय स्तर पर जीना इसी का नाम है यह वाद्यवृंद मशहूर हो गया तो किशोर के हितचिंतकों ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पेश करने लायक वाद्यवृंद स्थापित करने की चुनौती दे डाली। इसे स्वीकार कर किशोर ने और भी कुछ कलाकारों को इकट्ठा कर ब्लैक नामक वाद्यवृंद स्थापित किया। ब्लैक का सादरीकरण देख हितचिंतक भी हक्के बक्के रह गए।
इस ख्याति प्राप्त वाद्यवृंदों को पेश करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी मांग आने लगी। किशोर के भविष्य की आहट समझकर अपने वाद्यवृंदों ने दुनिया के तेरह देशों में जाकर पेश किया। इससे उस वाद्यवृंदों ने सम्मिलित दृष्टिहीन कलाकारों के आर्थिक आय भी बढ़ गई और उन्हें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त हो गई। इससे प्रेरणा लेकर मुंबई में और भारत में कई शहरों में दृष्टिहीन कलाकारों के वाद्यवृंद बनने शुरू हो गए और गणमान्य संगीतकारों के साथ भी दृष्टिहीन कलाकारों को अपनी कला पेश करने के मौके मिलने लगे। किशोर के इस महान सेवा कार्य दुर्लक्षित जीवन जीने वाले दृष्टिहीन कलाकारों के आर्थिक स्थिति सुधरने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। सन 2003 में जब किशोर संगणक प्रशिक्षा ले रहा था तब उसकी पहचान तेजस्विनी नामक उच्च शिक्षित अंध युवती के साथ हो गई। धीरे धीरे यह पहचान अपने घरवालों के मर्जी के साथ विवाह बंधन में परावर्तित हो गई। तेजस्विनी महाविद्यालय में व्याख्याता का काम कर रही थी। आगे चलकर वह चांदीबाई कॉलेज, उल्हासनगर में प्राध्यापिका के पद पर नियुक्त हो गई। विवाह के उपरांत किशोर के परिवार को आर्थिक स्थैर्य प्राप्त हो गया और किशोर अपनी सेवा कार्य में मशगूल हो गया। किशोर जब भी किसी दृष्टिबाधित के साथ होने वाले अन्याय को देखता तब वह स्वयंसेवी दृष्टि से आगे आकर उसे दूर मिटाने तक उस व्यक्ति की भरसक मदद और कोशिश करता था। अपने घर से मुंबई के लोकल ट्रेन से दफ्तर जाने तक का अंबरनाथ स्टेशन से बोरीवली स्टेशन तक जाने के दौरान किशोर की मुलाकात वांगनी जिला रायगढ़ में रहने वाले कई गरीब दृष्टिहीन परिवारों के सदस्यों से होता था। ज्यादातर वे लोकल ट्रेन में या स्टेशनों पर कटलरी बेचने का व्यवसाय करते थे। इन परिवारों की चिंताजनक आर्थिक परिस्थितियों से परिचित हो गया और यहीं से किशोर के मन में उनकी आर्थिक परिस्थिति उभरने की संकल्पना विकसित होने लगी। सन 2017 में किशोर ने जॉय स्किल क्राफ्ट नामक संस्था पंजीकृत कर वांगनी इलाके में वर्कशॉप विकसित किया। वह 20 व्यक्तियों को चौक स्टिक्स, पेपर बैग्स, कपड़े की थैलियां तथा सुवासिक और रंग बिरंगी मोमबत्तियां बनाने का प्रशिक्षण देकर उत्पादन शुरू किया। उत्पादनों की बिक्री से प्राप्त की गई धनराशि सभी कारीगरों को दी जाती थी, जिससे हर कारीगर सालाना बयालीस शून्य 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 रुपये तक की आमदनी होने लगी। दो वर्षों तक यह सिलसिला जारी रहा। कोरोना काल के लहर में किशोर के उद्योगमंदी को बड़ी कठिन परिस्थितियों से गुजरना पड़ा। दो वर्षों तक यह कार्य बंद रहा। अब इस वर्ष से पुनश्च किशोर का उद्योगमंदी धीरे धीरे कार्यशील हो रहा है।
आजकल यह उद्योग सावरा नामक कस्बे में जारी किया गया है। वहां पर किशोर उनसे संपर्क साधने वाले जरूरतमंद दृष्टिहीन व्यक्तियों का ऑनलाइन पंजीकरण मुफ्त में कर देता है। अगर कोई कारणवश उन्हें आर्थिक सहायता की जरूरत हो तो किसी दानशूर व्यक्ति तथा सेवाभावी संस्थाओं द्वारा उन्हें वह मदद मिला देने के लिए भरसक कोशिश करता है। उन्हें अपने आप के जीवन में सक्षम बनकर सशक्तिकरण करने के लिए प्रेरित करता रहता है। इस लगन से किशोर अपनी ध्येय प्राप्ति के लिए अग्रसर हो रहा है। उससे तो इस उद्योग मंदिर का भविष्यकाल जरूर उज्जवल होने की आशा है। किशोर का यह महान योगदान अंध कल्याण मानवता की महान सेवा में बहुमूल्य योगदान देखकर Vision Insight Foundation Dombivli द्वारा उसे प्रतिष्ठित V I F Shrimati Pushpa Sitaram Patil achievement award दो शून्य एक छह देकर 15 अक्टूबर जागतिक सफेद छड़ी दिन मनाने के लिए आयोजित समारोह में देकर गौरवान्वित किया गया और रोटरी क्लब ऑफ डोंबिवली द्वारा उसे शाल और श्रीफल देकर भी सत्कार किया गया। सन 2017 में श्री Kishor Gohil जी को Shobhaben Pratap Bhai Patel school of pharmacy, Vile Parle, Mumbai द्वारा दामोदर हॉल परेल, मुंबई में आयोजित भव्य समारोह में अचीवमेंट अवार्ड 2017 इंच देकर गौरवान्वित किया गया। सन 2017 में अंधजन मंडल मुंबई द्वारा किशोर को इस सेवा कार्य के लिए प्रतिष्ठित द राजेंद्र टी व्यास 2017 में अपनी संस्था की स्थापना की दिन के उपलक्ष्य पर आयोजित प्रमुख अतिथि खासदार डॉ श्रीकांत शिंदे जी के हाथों देकर गौरवान्वित किया गया। अपने आप के जीवन को दांव पर लगाकर गरीब और जरूरतमंद परिवारों को आर्थिक दृष्टि से संपन्न बनाने के उपलक्ष्य में दिन रात जुटे रहने वाले किशोर जी को उनकी इस उच्च मानवता कार्य की लगन को हम अपने तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं देते हैं। यही सोच अगर हर समर्थ व्यक्ति रखे तो हमारा देश विकास के पथ पर जरूर अग्रसर होकर कामयाबी प्राप्त करेगा। सिर्फ हमें जरूरत है कि किशोर जी जैसे समर्पण भाव की मूरत की। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.